हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से ग्रो करते होंगे। YouTube channel smart fish farming में आप सभी का स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आप सबको बताएंगे कि सालिनिटी और मछली के ग्रोथ में आपस में क्या संबंध है। सालिनिटी जिसको हम सांद्रता भी कहते हैं, तो सांद्रता और मछली के ग्रोथ में आपस में आ, क्या संबंध है, कितने सालिनिटी होने पे खासकर जो आईएमसी कार्प या फंगासिस मछली होती है उसका ग्रोथ अच्छे से होता है और कितना सालिनिटी होने पे ग्रोथ नहीं होता है, ये आपस में क्या संबंध है आज की वीडियो में हम आप सबको बताएंगे। तो किसान भाई, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे YouTube channel smart fish farming को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको वीडियो के माध्यम से Machli Palan से संबंधित इसी तरह नई नई जानकारियां आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। चैनल के एक छोटे से इंट्रो के बाद फिर आप सबको हम बताते हैं कि सालिनिटी, सांद्रता और मछली का ग्रोथ आपस में क्या रिलेशन है। तो आ, किसान भाइयों, चलिए आप सबको हम बताते हैं कि सालिनिटी और मछली के ग्रोथ में आ, आपस में क्या रिलेशन है, क्या संबंध है। आप सब ध्यान दिए होंगे कि अगर आप नए Machli Palan आ, करने जब गए होंगे या किसी अच्छे कंसल्टेंट से आप सलाह लिए होंगे तो उसने स्टार्टिंग में ही आपको बताया होगा कि आप जहाँ पे फार्मिंग Machli Palan करने जा रहे हैं वहाँ के पानी का एक बार लैब ज़रूर करा लें। उस लैब में पता चल जाए मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन उस कितनी मात्रा है, पानी की टीडीएस कितना है, और सबसे मेन क्या होता है वहाँ पे सालिनिटी कितनी, जिसे सांद्रता कहते हैं। सांद्रता क्या प्रति लीटर पानी में नमक की मात्रा कितनी है, जीरो पॉइंट फाइव पीपीटी है, वन पीपीटी है, टू पीपीटी है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, कितनी है, ये आप एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा। क्योंकि आ, कहीं पे भी देखिए हम आजकल आ, कहीं दूर जा कर के हम रहते हैं या फिर कहीं स्टे करते हैं बहुत लंबे टाइम के लिए, तो आ, हम लोग क्या करते हैं वहाँ पे सालिनिटी ज़रूर चेक कर लेते हैं, वहाँ टीडीएस, पानी का टीडीएस चेक कर लेते हैं कि पानी की शुद्ध है या कितना शुद्ध है या नहीं है, या पीएच कैसा है। तो उसी प्रकार से हम Machli Palan करने जहाँ जाते हैं, जहाँ हमारा तालाब बनता है, तो वहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, उसके सालिनिटी सांद्रता को एक बार लैब करा लेना चाहिए, हमें पता चल जाना चाहिए। क्योंकि आप सबको जानकारी है तो हम आप सबको बता दें कि अगर पानी की सालिनिटी प्रति लीटर पानी में अगर थ्री पीपीटी से ज़्यादा नमक हुआ या तीन ग्राम से ज़्यादा नमक हुआ तो खासकर मीठे पानी में पाले जाने वाली मछलियों का ग्रोथ स्लो हो जाएगा, 50 परसेंट से ज़्यादा स्लो हो जाएगा। मछली खाएगी, भोजन खाएगी, डाइजेस्ट भी होगा, लेकिन उस हिसाब से ग्रोथ नहीं ले पाएगी जैसा ग्रोथ लेना चाहिए। तो आप आ, मेरे इन बातों से समझ सकते हैं कि सालिनिटी का Machli_Palan में आ, कितना महत्व है कि अगर थ्री पीपीटी से ऊपर रहा, प्रति लीटर पानी में तीन ग्राम से ऊपर नमक रहा तो मछली की ग्रोथ लगभग ना के बराबर होगी, 50 परसेंट से ज़्यादा ग्रोथ रुक जाएगी। फिर जैसे जैसे आप नीचे आएंगे, थ्री पीपीटी से नीचे आएंगे, वैसे वैसे मछली का ग्रोथ होता जाता होता रहेगा। तो आप लोग आ, सोचते होंगे कि जो सबसे बेस्ट सालिनिटी होती है आ, फ्रेश वाटर फिश के लिए वो कितनी होनी चाहिए। जो फ्रेश वाटर फिश के लिए सबसे बेस्ट सालिनिटी होना चाहिए वो एक लीटर पानी में आधे ग्राम नमक, आधे ग्राम से लेकर के मैक्सिमम एक ग्राम नमक है अगर आपका एक लीटर पानी में, तो उसमें आईएमसी, रोहू, कतला, मृगल, क्राप, कार्प जो ग्रास कॉमन सिल्वर होती हैं, या फिर कैटफिश की जितनी मछलियां हैं कैटफिश फैमिली की, ऐसे कि फंगाइसे, सिंगी, मांगुर वगैरह, तो इन सब का ग्रोथ बहुत अच्छे से होगा। अगर आपके पानी की सालिनिटी थ्री पीपीटी से ऊपर है, और देखिए ये भी डिपेंड करता है जो सालिनिटी आपका थ्री पीपीटी है तो वो किस मौसम में, अगर बरसात के मौसम में थ्री पीपीटी है तो वो क्या होगा, गर्मियों के मौसम से मौसम में फोर पीपीटी फाइव पीपीटी तक भी जा सकता है, क्योंकि पानी वाष्पीकृत ज़्यादा होता है, उसमें नमक की मात्रा उसमें बढ़ती है। और बरसात में क्या होता है, बारिश होता है तो उससे क्या होता है कि सालिनिटी थोड़ी घटती है। तो ये भी ध्यान देना है कि किस मौसम में है। अगर आपका टू पीपीटी या टू पॉइंट फाइव पीपीटी गर्मी के मौसम में है तो आप उसमें आईएमसी की फार्मिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर वही गर्मी ठंडी के बरसात के मौसम है तो फिर जान लीजिए गर्मी में सालिनिटी बढ़ेगी, है ना, मछलियों के ग्रोथ पे इफेक्ट पड़ेगा। तो कितना होना चाहिए, पहली मेन बात 0.5 से लेकर के 1 पीपीटी तक हो तो आईएमसी कार्प या मीठे पाले में पाले जाने वाली मछली को हम कर सकते हैं। लेकिन एक बात और है, अगर हमारा थ्री पीपीटी से ऊपर है, फोर है, फाइव है, सिक्स, सेवन, एट है, जो भी है, अगर थ्री से ऊपर है तो हमें उसमें आ, कौन सी मछली का पालन करना चाहिए। अगर थ्री पीपीटी से ऊपर आपके सांद्रता है, पानी की सांद्रता है, प्रति लीटर पानी में तीन ग्राम, चार ग्राम, पाँच ग्राम से अधिक नमक है तो उसमें आप वेनामी कल्चर कर सकते हैं, श्रिम्प फार्मिंग जिसे हम झींगा पालन कहते हैं, आप झींगा पालन कर सकते हैं। तो आ, किसान भाई, अगर आप सबकी भी मछलियां ग्रोथ नहीं ले रही हैं, आपको ऐसा कुछ फील होता है कि हमारे पानी में नमक की मात्रा ज़्यादा है, तो उसे एक बार लैब जरूर कराएं और लैब कराएं, जो रिजल्ट मिलता है, अगर सालिनिटी ज़्यादा निकलती है तो आप उसको वेनामी कल्चर के तरफ, श्रिम्प फार्मिंग, झींगा पालन के तरफ ले जाएं। अगर आ, टू पीपीटी से नीचे अगर आता है तो आप कहीं ना कहीं या सीड में या फ़ीड में या डेंसिटी में किसी ना किसी प्रकार से आप में कमी हो सकता है फ़ार्मिंग करने में। लेकिन अगर थ्री फोर से ज़्यादा हो रहा है तो जान लीजिए कि सांद्रता ज़्यादा है, उसमें ग्रोथ नहीं होगा, उसे हमें वेनामी कल्चर करना चाहिए। तो आप सब एक बार लैब ज़रूर कराएँ, बहुत ज़्यादा दो चार सौ रुपये में आपका आसानी से एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में या गवर्नमेंट लैब में आसानी से आपके पानी का लैब हो जाएगा, वहाँ पे आपको सालिनिटी पता चल जाएगी। तो किसान भाइयों, आशा करते हैं कि ये वीडियो देख करके आपको हंड्रेड परसेंट श्योरली समझ में आ गया होगा कि पानी की सालिनिटी, सांद्रता और मछली के ग्रोथ में आपस में क्या रिलेशन है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे YouTube channel smart fish farming को सब्सक्राइब जरूर करें, हमें सपोर्ट करें। और अगर आप Machli_Palan की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है six three eight six zero eight two seven zero four. तो किसान भाइयों, अभी के लिए आपसे विदा लेते हैं। कल एक Machli_Palan से रिलेटेड नई जानकारी लेकर के आप सबके सामने फिर उपस्थित होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।